असलाम अलेकुम वर्ज वेलकम बैग आग की युटियों को यह टॉपिक है क्रियेट कोडिडोर, सेंपल लाइन एड मल्टिपल क्रास एक्षिन व्यू एड सूपर एलिवेशन क्रिटिकल स्टेशन यह हमारी जो सीटेज है यह डूल कारेज यह के रिलेटर है तो मैं इसमें पहले, सबसे पहले जो है हमने इस पे कोरिडोर क्रियेट करना है तो यहाँ पे मैं कोरिडोर क्रियेट करता हूँ कोरिडोर, ओके यह हमारी लाइनमेंट नेम है यह हमारा डेजाइन प्रोफाइल का नाम है यह हमारी assembly है जो हमने already create की थी और यहां पर यह हमारी target surface है तो मैं इसको just ok करता हूँ यहां पर frequency का मुझे पूछा जा रहा है तो यहां पर जो है हमारा जो target है वो हमने जो अपना corridor इसमें create करना है यहां पर हमारे पास tangent के distance जो है वो 10 meter पर मैं रख रहा हूँ इसको यहां पर भी मैं 10 रख रहा हूँ ओके long spiral horizontal point yes अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं नहीं तो इसको no भी कर सकते हैं मैं इसको yes ही कर रहा हूँ क्यूंकि यह हमारा corridor है सेंपल लाइन हम जो है वो critical station पर create करेंगे ओके अलांक करो ओके यहां पर मैंने जो by default option वहीं लिए हैं इनको मैं जस्ट करता हूँ और यहां पर मैं इसको करता हूँ री बिल्ड यहां पर corridor बिल्ड होना स्टार्ट हो गया है को अधियर हमारा बन गया है कि यहां पर आप लोग देख सकते हैं को अधियर हमारा बन गया है अभी हमने इस पर अपने sample line जो है वो create करने हैं तो यहां पर मैं sample line option लेता हूँ पहले भी हम लोग इसको देख चुके हैं यहां पर जो भी मैं sample and create कर रहा हूँ by range of station कर रहा हूँ ओके यहां पर width था अलड़ी 50 मैने इसमें रखी वी थी जो पहले इसमें create किये थे हमने तो by default वही आ रही है आपका जो भी requirement होगा आप उसके साफसे इसको रखिए sampling increment तो यहां पर मैंने इसको false रखा मुझे यहां पर नहीं चाहिए मैंने सिर्फ जो है alignment के start में end में और जहां पर मेरे geometry point है और जहां पर मेरे critical point है तो मैं geometry point को भी इसमें false कर देता हूँ मुझे जहीं है, जहां पर मुझे सिर्फ super elevation critical station पर चाहिए ओके यहां पर मैं right click करता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर आप लोग देख सकते हैं यहां पर देख सकते हैं यह यहां पर यहां पर पूल super elevation का जो है वो station है इसी तरह जो curve end पे है और फिरा हमारे alignment end पे है तो अभी हमने multiple cross section view create करने है यहाँ पे मैं create multiple cross section view करता हूँ next okay next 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 okay next create section view तो यहाँ पे मैंने section view create किये है यहाँ पे आप लोग देख सकते है अभी तक इन में कुछ भी नहीं है तो हमने इनको add करना है अपने corridor को sample line में यहाँ पे हमारा यह corridor है मैं इसको add करता हूँ apply okay यहाँ पे आप लोग देख सकते है corridor हमारा बन के आ गया है यहाँ पे अभी इसका मैं स्वारा से style change करता हूँ यहाँ पे मैंने cross section view को select किया group property इसको मैं पहले थोड़ा से zoom करता हूँ ताके easily यह visualize हो जाए कि इसमें क्या changing आती है अगे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यह आ गया है अभी मैं यहाँ इसको change करता हूँ यहाँ पे मैंने इसको select किया group property यह हमारा corridor है मैं इसका style change कर रहा हूँ apply तो यहाँ पे आप देखेंगे के section हमारे पूरे change हो गया है इसकी सारी coding और coloring वगयरा वो इसमें आ गई है तो आज का हमारा जो topic था वो यही था कि हमने corridor create करना है critical station पे sample line create करना है और हमने अपने cross section view जो है वो बनाने है तो यहाँ पे इसके जो super elevation हमने apply की हुई है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर यह section में show हो रही है ठीक है मैं इसको आपको alignment पर भी दिखा देता हूँ यहाँ पर मैं alignment select करता हूँ view data यहाँ अगर हम देखें तो अभी हम अपने cross section जो है वो इससे match कर लेते हैं कि हमारी super elevation apply हुई जो हमने की है वो follow हो रही है या नहीं हो रही है तो यहाँ पर हम station check कर लेते हैं 479 है तो यहाँ पर यह 479 है minus 1.5 minus 1.5 minus 1.5 है दोनों साइड में यहाँ पर यह जो station है यह reverse crown का है sorry level crown का है 512.26 तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यह follow हो रही है यह नहीं हो रही तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह left side में 0 हो गया है यहाँ पर यह जिरो है यहाँ पर यह minus 1.5 है तो यहाँ पर यह minus 1.5 है ओके अभी यहाँ पर यह जो रोट स्क्रों का station है वो 524 है ओके यह 524 ओके तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर यह plus में है left side में यहाँ पर यह plus में है right side में यह minus में है यहाँ पर हमारा 3.9 जो है curve radius के साफ से जो automatically आया है ओके तो इसका station है 544 ओके तो यह 544 का station है हमारा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह 544.26 544.26 और यहाँ पर यह जो है फूपर elevation अगर हम देखें तो यहाँ पर यह 3.9 पर चाथ आपकी तरफ चली की है और यहाँ पर यह डॉंग की तरफ पर 3.9 हो गया इसी तरह आगे जो है सारे जो है इसी के हिसाफ से हो गया हमारे इसकी यह जो slope है यह हमने उस time में 6 रखी थी ठीक है तो मैंने इसको थोड़ा सा मैच करने के लिए जहां पर हमारा data कम था और यहल का तो मैंने इसको जस्ट तो इस्ट वन किया है ओके तो आज की वीडियो में इतना ही थैंक्स पर वाचिंग अल्लाह आपिस्ट झाल